Hello friend, welcome to Pink channel. आज हम ये डिज़ाइनर net wala blouse बनाएंगे जिसको आप कुर्ते के पीछे भी बना सकते हैं और लहंगा चोली ब्लाउज़ के पीछे भी बना सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें ये लेस चाहिए होगी और ये नेट जो आजकल बाजार में बहुत आसानी से मिल जाती है। देखिए इस तरीके से होती है। ये ब्लाउज़ पीस है, ये हमने ब्लाउज़ पीस में मुट्ठे निकाल दिए हैं, देखिए इस तरीके से, और इसमें लाइनिंग लगा दी है। ये ऊपर का हिस्सा हमारा उल्टा कपड़ा है ये वाला। अब हम इसमें पहले नेक में निशान लगाएंगे। नेक हमारा तीन इंच चौड़ा है, पर इसमें नेट लगा रहे हैं इसलिए हम एक इंच और एक्स्ट्रा लेंगे, यानी टोटल चार इंच। तो हम इसमें चार इंच पर निशान लगाएंगे क्योंकि इसमें फिर नेक भी अच्छे से दिखाई देगी। ये देखिए इस तरीके से नेक हमने तीन इंच चौड़ा और इसलिए अब हम नेट लगा रहे हैं तो चार इंच चौड़ा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने चार इंच चौड़ाई में हमने निशान लगा ले रहे हैं। और गले की लंबाई है हमारी साढ़े दस, ऊपर आधा इंच और नीचे आधा इंच सिलाई के लिए लेंगे तो टोटल हो जाएगा साढ़े ग्यारह। इसलिए हम साढ़े ग्यारह पर निशान लगाएंगे। आप इसको कम भी कर सकते हैं जितना आपको ज़रूरत हो अपने अनुसार। तो हम इसमें साढ़े ग्यारह पर निशान लगा रहे हैं। साढ़े ग्यारह इंच पर हमारे गले की टोटल लंबाई हो जाएगी साढ़े दस इंच। अब हम इसको स्केल से निशान को मिला ले रहे हैं कि इस तरीके से इधर से भी हम मिला लेंगे। देखिए इस तरीके से। अब हम नीचे के लिए जो है ये निशान, इसमें हम इधर से आधा इंच कम कर देंगे। ये हल्का सा ग्लास शेप हो जाएगा तो इधर दोनों साइड से हो जाएगा एक इंच कपड़ा कम। देखिए इस तरीके से ऊपर हमारा गले की चौड़ाई आठ इंच है, नीचे करीब सात इंच है। देखिए इस तरीके से हम इसको पहले पूरे में मिला देंगे। अब हम इस निशान पर सिलाई करेंगे। देखिए इस तरीके से इसको हम उस दूसरी तरफ करेंगे तो निशान ऐसे आ जाएंगे। देखिए ये देखिए दोनों तरफ हमारे निशान आ गए। हमने इनको डार्क कर लिया है। अब हम इस पर सिलाई करेंगे। देखिए हम इस पर निशान के ऊपर सिलाई करते जा रहे हैं। इस तरीके से सारे निशान के ऊपर सिलाई लगा लीजिए। देखिए इस तरीके से ये कॉर्नर है हमारा, इसको अच्छे से पहले सुई को फंसा लीजिए, फिर कपड़े को घुमा करके सीधा सिलाई कर लीजिए इस तरीके से। देखिए इस तरीके से धीरे धीरे सिलते जाइए। इस डिज़ाइन को बनाना बहुत ही आसान है, आप अपने किसी भी ब्लाउज पर बना सकते हैं। ये देखिए हमने निशानों के ऊपर सिलाई लगा दी है। आप निशान से सिलाई से थोड़ा सा आधा इंच छोड़ करके फिर हमने इसको कटिंग कर ली। कॉर्नर में भी ये कट्स के निशान लगा दिए जिससे कि पलटने में फिर इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। देखिए इस तरीके से। अब हम इसको सीधा करेंगे कपड़े को।
देखिए इस तरीके से हम कपड़े को सीधा कर रहे हैं। ये देखिए हमने सीधा करी, देखिए इसकी फिनिशिंग अच्छे से आएगी। ये देखिए इस तरीके से ये ऊपर हमारा आठ इंच है, देखिए ये देखिए, और नीचे से हमारा सात इंच, हल्का सा ग्लास शेप लिया हुआ है इसमें। ये देखिए आप चलिए इसमें नेट के कपड़े को लगाएंगे। ये हमारे दो नेट के कपड़े हमने लिए हैं काट करके। ये देखिए दो पीस, इसकी चौड़ाई है हमारी सात इंच इस नेट के कपड़े की। ये देखिए इस नेट के कपड़े की चौड़ाई है सात इंच। ये दो पीस हैं और इसकी लंबाई गले से ज़्यादा ली है, करीब बारह इंच। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इन और ये जो एक पट्टी बन ली है हमने दो इंच की, ये देखिए जो बटन के लूप के लिए बनाने के डोरी के लिए चाहिए होगी। ये देखिए, और ये करीब बीस इंच लंबी है और दो इंच चौड़ी है। इससे हम बटन की लूप की डोरी बनाएंगे। ये देखिए ये चलिए अब पहले हम इन नेट के टुकड़ों में सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इनको एक एक कपड़े को अलग कर लेते हैं और इसमें इधर साइड से आधा इंच अंदर की साइड में हम इस मोड़ेंगे पहले, ये देखिए इस तरीके से, और इसमें सिलाई लगाएंगे इधर किनारे किनारे इस साइड पर, यहाँ पर पूरे में सिलाई लगाएंगे। इस वाले कपड़े पर भी इसी तरीके से हम आधा इंच अंदर मोड़ेंगे और इधर साइड से सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरीके से हम पूरे नेट वाले कपड़ों पर सिलाई लगा लेंगे, आधा इंच अंदर मोड़ करके, और उसको किनारे किनारे आहिस्ते से इनमें सिलाई लगा देंगे। देखिए इस तरीके से। अब इस पट्टी को हम पहले जो दो इंच की चौड़ी थी इसको दोबारा मोड़ के फिर एक बार और मोड़ेंगे इस तरीके से। इस डोर को हम पहले इस अंदर रख लेंगे, फिर इसको खींचेंगे तो एक लंबी डोरी हमें मिल जाएगी। देखिए इस तरीके से जो हम डोरी बनाते हैं लटकन पाइपिंग का डोरी, वो उस तरीके से बन जाएगी। देखिए दोहरे कपड़े को फिर मोड़ करके इसमें ये धागा अंदर रख दे रहे हैं, इसको खींचेंगे तो सीधा कर लेंगे। ये हमने इसके जब जिपर फुट का इस्तेमाल करेंगे, इसको हम जिपर फुट बदल लेते हैं। अब हम कपड़े को पहले दोहरा करके बीच में ये डोरी रख करके धागे को फिर इसमें हम सिलाई लगाएंगे। पर इस धागे के ऊपर बिल्कुल भी सिलाई नहीं जानी चाहिए, जिससे कि खसकना हाथ होता है कप धागा। इस तरीके से हम धीरे धीरे इसको पकड़ते जाएंगे। नेट के कपड़े को अच्छे से, ज़्यादा खींचेंगे नहीं क्योंकि ये फट सकता है। और इस डोरी को अंदर रखते जाते हैं और इसके साइड साइड में सिलाई करते जाएंगे। देखिए इस तरीके से ये हमने दो इंच चौड़ी और करीब बीस इंच लंबी पट्टी ली हुई है नेट की, जिसको हम बटन के लूप के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसके बीच में रखते जाएंगे धीरे धीरे और पूरी डोर को सिल लेंगे। देखिए इस तरीके से, जिसको ये जो धागा अंदर वाला है हमारा जो डला हुआ है, ये इसको खींचेंगे तो ये खींचना चाहिए। देखिए इस तरीके से ये खींचना चाहिए। अब हम इसमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा, ये देखिए ये खींचना चाहिए आसानी से। इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। अब ये जो एक थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा है सिलाई से अलग, उसको हम काट के निकाल देंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से, जिससे कि हमारी सुंदर सी डोरी तैयार हो जाएगी। ये देखिए अब हम इसको खींच करके सीधा करेंगे तो एक लंबी डोर हमें ये मिल जाएगी। देखिए इस तरीके से। अब हमें ये दो जो कपड़े हमने लिए थे नेट वाले, इसमें जो आधा इंच की अंदर सिलाई लगी उनको उल्टा रख लेते हैं और एक एक इंच पर इस तरीके से पहले पिन लगा लेते हैं। देखिए इस तरीके से ये इसमें दो इंच का ऊपर आधा इंच तो पहले सिलाई के लिए छोड़ देंगे, फिर डेढ़ इंच के आसपास हम गले का निशान लगाएंगे। पहले हम इसलिए एक एक इंच पर ये पिन लगा लेते हैं। देखिए हमने पूरे में पिन लगा लिए हैं एक एक इंच पर। अब इसमें हम लूप बनाएंगे तो पहले दो इंच का ऊपर छोड़ दिया है, फिर इस डोर जो हमने ली थी उसको घुमा घुमा करके इसके ऊपर ऐसे करके लूप बना रहे हैं और बीच में आधा इंच पर एक पिन सटा दे रहे हैं, जिससे कि जब सिलने के टाइम ये डोरी अपनी जगह से खसके नहीं। ये देखिए इस तरीके से धीरे धीरे पूरे पट्टी में लगाते जाएंगे। ऐसे डोर को घुमाते जाएंगे और इसको इस पर रखते जाएंगे और इस पर पिन लगा देंगे। ये लूप करीब एक इंच कपड़ा लगेगा इसके लिए अंदर। देखिए इस तरीके से धीरे धीरे हम सेट करते जा रहे हैं और इसमें पिन से फंसाते जा रहे हैं। देखिए बाद में सिलने में हमें बहुत ही आसानी होगी। देखिए इस तरीके से सीधे तरफ से ये ऐसा दिखेगा। ये देखिए पूरे में लगा लिए हैं। बीच में एक आधा इंच पर एक पिन लगा देते जिससे कि ये जो डोरी है अपनी जगह से सिलने के टाइम खसकेगी नहीं। और एक जहाँ पर एक लूप है वहाँ पर बटन लगाएंगे। चलिए अब इसकी सिलाई करते हैं। इसको सीधे साइड में ऐसे रखते जाइए और धीमे धीमे इस पर बिल्कुल किनारे किनारे हम सिलाई लगाते जाएंगे। देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से सीधे साइड से हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए धीरे धीरे इसको करते जाइए और सिलाई लगाते जाइए। जो ये लूप है उनको भी सीधा करते जाइए इस तरीके से। बिल्कुल धीरे धीरे सिलाई सुई को उठाइए इस तरीके से और उनको लूप को भी बिल्कुल सीधा करते जाइए। ये देखिए ये इस तरीके से धीरे धीरे कपड़े को खसकाते जा रहे हैं और लुक को भी अच्छे से सेट करते जा रहे हैं। ये देखिए, और जो अंदर डोरी भी है उसको भी अच्छे से सेट करते जाए और धीरे धीरे इसमें सिलाई करते जा रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से धीरे धीरे पूरे में सिलाई लगा देंगे। ये देखिए लूप को भी सेट कर लिया, फिर सिलाई लगा ली। इस तरीके से पूरे में हमने सिलाई लगा ली है। इसको सिलना बहुत ही आसान है, इसकी फिनिशिंग भी बहुत ही अच्छी आएगी बाद में। देखिए इस तरीके से हमने पूरी पट्टी में सिलाई लगा ली है इस तरीके से। देखिए इस तरीके से पूरी पट्टी में सिलाई लगा ली और ये लूप्स बन गए हैं। अब हम इसमें दूसरी पट्टी में जो ये है ये हमने सीधे साइड में रखी हुई है, ये देखिए। अब हम इसमें ये मोती वाले बटन लगाएंगे। देखिए इस तरीके से जहाँ जहाँ लूप है उसी के हिसाब से हम इसमें बटन्स लगा ले रहे हैं। आप इस गले की लंबाई कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी करते हैं, जैसे आपको सुविधा हो। देखिए हमने पूरे में ये बटन लगा लिए हैं इस तरीके से, पूरे में इस तरीके। अब हम इसमें गले का निशान लगाएंगे। हमारी जो मेन गले की चौड़ाई है छः इंच, उसका आधा कर लेंगे तो तीन इंच। इसलिए हम इसको अच्छे से मोड़ करके पहले नेट को सेट कर ले रहे हैं पिन से। अब हम आधा इंच ऊपर पहले सिलाई के छोड़ के बाद फिर गले का निशान लगाएंगे। गले इस तरीके से देखिए आधा इंच पहले हम ऊपर सिलाई के लिए छोड़ देते हैं इस तरीके से। थोड़ा नेट में मुश्किल होएगा तो ध्यान से इस तरीके से, ये देखिए आधा इंच पहले सिलाई के लिए, उसके नीचे फिर हम और एक इंच लेंगे गले की लंबाई के लिए। देखिए इस तरीके से यहाँ पर निशान लगा लेते हैं, ये देखिए इस तरीके से। और गले की चौड़ाई के लिए तीन इंच पर निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से गले की चौड़ाई भी लेंगे तीन इंच, देखिए इस तरीके से। अब इसमें हल्की सी गोलाई लगाते हुए गले की शेप दे देंगे। देखिए इस तरीके से। नेट के कपड़े में बड़ा सावधानी से लगाना पड़ता है जिससे कि ये फट नहीं जाए। अब इसको धीरे धीरे इस गोलाई को काट के अलग कर देंगे। देखिए इस तरीके से तीन इंच पर, ये देखिए इस तरीके से हमने काट लिया है। ये हमारी, आप इसमें थोड़ा सा गला और भी गहरा कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से गले में। अब हम इसमें सुंदर सी लेस लगा देंगे जिससे कि और ही सुंदर लगने लगेगा। देखिए इस तरीके से यहाँ पर ये गोल्डन लेस लगा लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से।
इसको मशीन से लगा लेते हैं। ये देखिए हमने मशीन से इस लेस को यहाँ पे लगा दिया है। अब हम इस मेन कपड़े को रखेंगे जो ब्लाउज़ का है, इसमें ऊपर हम आठ इंच का हम देखिए गला ले रहे हैं और नीचे हमारा सात इंच था। पहले इसको खूब अच्छे से सेट कर लीजिए रख करके। ये देखिए नीचे सात इंच है, ऊपर आठ इंच था हमारा। अब इसको बाद में पिन से अच्छे से सेट कर लेंगे कि जिससे कि ये सिलने के टाइम अपनी जगह से खिसके नहीं। ये देखिए पूरा पिन से सेट कर लेंगे। इसको और भी सुंदर दिखाने के लिए इसके ऊपर यहाँ पर लेस को टांग देंगे। देखिए इस तरीके से सिलाई करेंगे पूरे में इस तरीके से, जिससे ये और भी सुंदर लगने लगेगा। ये धीरे धीरे इसको रखते जाइए और कपड़े को धीरे से सेट करते जाइए। इस लेस को तीनों साइड लगा देंगे। इसी तरीके के और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे Pink Channel को सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए इस तरीके से इस गले को आप कुर्ते के पीछे भी बना सकते हैं, ब्लाउज़ के पीछे और लहंगा चोली ब्लाउज़ के पीछे भी बना सकते हैं। ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है और बन, बन भी बहुत ही जल्दी जाएगा। आप ये देखिए इस तरीके से पिन हटाते जा रहे हैं और इसमें सिलाई करते जाते हैं। आप इस गले की लंबाई को थोड़ा कम भी कर सकते हैं, जैसा आपके सुविधा अनुसार हो। देखिए इस तरीके से धीमे धीमे लेस को रखते जा रहे हैं और सेट करते जा रहे हैं और उसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। देखिए इस तरीके से ये हमारा सुंदर सा गला तैयार हो गया है। देखिए हमने इस लेस को पूरे ऊपर सिलाई लगा दी है यहाँ से पूरे में इस तरीके से। इस तरीके के और वीडियोस देखने के लिए please subscribe my Pink channel. Thank you.